इन सब चीज़ों का आप इस्तेमाल इम्यूनिटी बढ़ाने में कर सकते हैं और ये सारी चीज़ें आपको मार्केट में बनी बनाई मिल जाएंगी, बस आपको लाना है और इसका इस्तेमाल करना है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर गुरप्रीत सिंह और आज मैं आपको उन सारी मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जिनका इस्तेमाल आप इम्यूनिटी बढ़ाने में कर सकते हैं। और चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं chyawanprash से। हम सब इसके बारे में जानते हैं, बहुत एडवर्टाइजमेंट हमने देखा है कि जुकाम बुखार में सर्दियों में आप इसका इस्तेमाल कीजिए, लेकिन मात्र ये जुकाम सर्दियों में बुखार में नहीं काम करता, ये आपकी इम्यूनिटी को बढ़ा देता है। और इसके ऊपर अलग से एक मैं वीडियो डाल दूंगा और कैसे बनाना है वो भी मैं आपको प्रोसीजर बता दूंगा। इसका एक चम्मच आपको सुबह और शाम को दूध के साथ आपको इसका इस्तेमाल करना है। दूसरी चीज़ है वो है amritarishta. इसके आपको लगभग तीन चम्मच जो है वो सुबह और शाम को खाना खाने के आधे से एक घंटे के बाद उतना ही पानी मिला करके गुनगुना पानी आप ले लीजिए, उसके साथ आपको लेने हैं। ये लगभग जो इसकी कीमत है वो सौ रुपये आपको पड़ेगी एक बोतल की। और ये भी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए काम करता है। विशेष रूप में जो है ये फीवर में काम करेगा। अगर आपको बार बार बुखार आ रहा है, आपको मलेरिया बुखार है और उन चीज़ों में इसका जो है उसका बहुत ज़्यादा बढ़िया इस्तेमाल मिलता है। इसके अलावा तीसरी जो चीज़ है वो है giloy ghanvati. बहुत सी कंपनियों की बनी बनाई आ जाती है। आपको इसकी दो दो टैबलेट जो है वो सुबह शाम को लेनी है। ये बुखार में भी काम करेगी और ओवरऑल आपकी जितनी भी इम्यूनिटी है बॉडी की वो सारी इसके बढ़ जाएगी। और जो चौथी चीज़ है वो है HARIDRAKHAND. HARIDRAKHAND का मेन इंग्रेडिएंट क्या है वो है हल्दी। हल्दी का हम सबको पता है कि एंटीसेप्टिक, एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटीबायोटिक का काम करती है। तो मेन इंग्रेडिएंट जो है इसका है वो हल्दी है। और उसके अलावा और भी जिसमें आयुर्वेदिक मेडिसिन डाली गई है। और ये विशेष करके जो आपकी चमड़ी की प्रॉब्लम है इम्यूनिटी के कारण, जैसे आपको खारिश होना शुरू हो गया और वो ठीक नहीं हो रही, और जहाँ आपको छपाकी है जिसे शीतपित्त कहा जाता है, उस चीज़ में इसका बहुत बढ़िया आपको लाभ देखने को मिलेगा। इसका लगभग डेढ़ चम्मच जो है वो आपको सुबह शाम पानी के साथ में लेना है। और इन सारी मेडिसिन का इस्तेमाल आप इम्यूनिटी बढ़ाने में कर सकते हैं। और अगर आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम हो, आपको समझ ना लगे कि आपको कौन-कौन सी मेडिसिन लेनी है, ऐसा नहीं आपको चारों मेडिसिन ही ले लेनी है, आपको आपके बीमारी देखने के इम्यूनिटी के कारण आपको प्रॉब्लम कौन सी आ रही है उस हिसाब से आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे व्हाट्सएप नंबर पे, और मैं आपको बता दूंगा इनमें से कौन सी चीज़ें की इस्तेमाल आपको अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए कर सकते हैं। जैसे आपको चमड़ी का विशेष रोग है तो आप हल्दी का इस्तेमाल, HARIDRAKHAND का इस्तेमाल कीजिए। बार बार बुखार आ रहा है तो आप इन दोनों चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह आपको अगर विशेष कोई रोग है इम्यूनिटी के कारण तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, इसे दूसरों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद।